जय जिनेन्द्र दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप जैन धर्म की खबरों को देखना पसंद करते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। श्री सम्मेद शिखर जी पर्यटन के नाम पर खुलेंगे ऊपर होटल, मिलेगा अभक्ष्य मांस शराब, विदेशी पर्यटकों को रिझाने की कोशिश। दोस्तों, मुनि श्री बिहर सागर जी सत्संग ने अब एक ही लक्ष्य शिखर जी को बचाना सामने रखते हुए विवेक विहार दिल्ली दिगंबर जैन मंदिर में हुई दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, हरियाणा आदि मंदिरों की बैठक में संबोधित करते हुए 18 दिसंबर को लाल किला मैदान पहुंचने की अपील की है। मुनि श्री बिहर सागर जी ने कहा कि भौतिकता की चकाचौंध लग्जरी लाइफ का असर आज हम पर हावी हो चुका है। जैसे अंग्रेजी दवाई असर तो जल्दी करती है पर उसका साइड इफेक्ट नहीं देख पाते। एक रोग ठीक होता है, चार रोग शुरू हो जाते हैं। ठीक उसी तरह आज की भौतिकता है। उन्होंने कहा कि आज शिखर जी ही नहीं, 20-30 क्षेत्र खतरे में हैं। हम शिखर जी में डोली का सहयोग लेने लगे हैं। उसके बाद बाइक आ गई। सरकार ने जैसे भांप लिया, जैन लोगों को सुविधाएं चाहिए, चौड़ी सड़क बना दी गई, एरिया डेवल की घोषणाएं, ढाबा होटल, उनमें अभक्ष्य नॉन वेज शराब शबाब भी मिलेगा। विदेशी वो नहीं लेते जो हम लेते हैं। फिर खिलाने बनाने वाले के परिवार उनके साथ मुर्गी पालन, मछली पालन आदि शुरू होगा। मुनिश्री ने कहा, कहाँ गए वो दिन जब घर से खाना बनाकर ले जाते थे, साथ में बिस्तर बर्तन भी ले जाते थे। अब आप लोगों ने रहन सहन ही नहीं बिगाड़ा, बल्कि तीर्थों को अय्यासी के अड्डे बनाने को मजबूर कर दिया है। अब प्रकृति का आनंद नहीं चाहते, फाइव स्टार होटल में बंद कमरे में चाहते हैं और अंत में सिर्फ गंदगी मिलती है। आज है पर्यटन और प्रलोभन शकुनी की तरह सरकारी पासा है, जिसमें सुविधाओं के नाम पर होटल, चौड़ी सड़कें, शराब, मांसाहार, पर्यावरण को नुकसान ही होगा। अगर ऊपर होटल खुल जाए तो आप भी ऊपर ही ठहरेंगे, उल्टा सीधा खाओगे, अशुद्धता भी करेंगे, शौच भी पवित्र पहाड़ पर जाओगे। मुनिश्री ने उदाहरण देते हुए समझाया कि खाली प्लॉट पर ठेकेदार जैसे आपको एक या दो फ्लैट और पैसे देकर उसका अपने कब्जे में कर लेता है, ठीक उसी तरह तीर्थ पर कुछ सुविधा लेकर कब्जा उनका होगा, फिर आपका तीर्थ नहीं रहेगा, टोके ढूंढते रह जाओगे। अगर आपको पीड़ा है तो 18 दिसंबर 2022 को लाल किला मैदान पर जरूर आना। जन बल चाहिए, किसी का स्वार्थ नहीं। मुनिश्री ने कहा कि हाँ, इस बार मेरी 25वीं दीक्षा जयंती है। हर बार जोर शोर से मनाता हूँ, पर इस बार प्रभु के चरणों में समर्पित पूरे जीवन की सभी दीक्षा जयंती, सभी पारस प्रभु को समर्पित, बस शिखर जी जैनों के पास ही रहे। जनबल से ही सरकार झुकती है। आज सरकार हमारे तीर्थों के बारे में बात तक नहीं करती।
पूछती है, तुम हो ही कितने बटे हो? आज यह पीड़ा सबकी है। लॉकडाउन में भी कई दिन, हफ्ते, महीने बंद थे। अब सिर्फ एक दिन पूरे परिवार के साथ बैठना है। लाल मंदिर के सामने लाल किला मैदान में रविवार 18 दिसंबर को मुनि श्री विहर्ष सागर जी ने कहा कि सरकार की शिखर जी की योजना पर्यटन तलवार पर लगा हुआ शहद के समान है। इस शहद की मिठास तो मिलती है, लेकिन चखने पर जीभ भी कटती है। शिखर जी में सुविधाओं का वास्ता देकर अधिग्रहण की जैसे तैयारी है। आज दिक्कत यह है कि बड़े बड़े जैन व्यापारी कॉरपोरेट खुलकर बोल नहीं पाते, पर हम और आप तो कुछ कर सकते हैं। कुछ लिखित कार्रवाई कर रहे हैं, आश्वासन दे रहे हैं, पर अब शहद के बहकावे में नहीं आना है। 18 दिसंबर 2022 को सबको लाल किला मैदान में उपस्थिति दर्ज करानी है। बड़ा जनसमूह चाहिए, वहां जैनेतर समाज प्रशासन को दिखाना है, पर हम जागना नहीं चाहते। शिखर जी ना बने अगला गिरनार, हम सबको कर्तव्य है शिखर जी की रक्षा करना। प्रातः सात बजे भक्ति आराधना होगी, क्योंकि पुण्य कार्य करने से शुभ होने लगता है। प्रमुख नेताओं को भी आमंत्रण दिया गया है, दीक्षा भी होगी, पर लक्ष्य एक ही रहेगा कि शिखर जी बचाओ। हर की उपस्थिति, हर की जागरूकता वो रास्ता बना पाएगी जहां से शिखर जी को सुरक्षा का बल मिलेगा। मुनि श्री विजय सागर जी ने कहा कि राष्ट्रसंत विहर्ष सागर जी का अब एक ही संदेश है, जीवन यात्रा का एक ही लक्ष्य है, सम्मेद शिखर जी को बचाना। आज आवश्यकता हो गई है कि एक होने की। आज सरकार और प्रशासन हमारा साथ नहीं देता, जागृत होना होगा। सबसे ज़्यादा टैक्स देने वाला जैन समाज हमेशा देता रहता है। हमें सरकार से कुछ नहीं चाहिए सम्मेद शिखर जी के लिए, बस इस तीर्थ पर गलत नज़र न डालो। जैन बनो, संप्रदाय में मत बटो। जब पचास हजार जैन लाल किले पर इकट्ठा होगा तो चर्चा जरूर होगी। आज पैसे से नहीं, सरकार संख्या बल से सुनती है। दोस्तों, ऐसी खबरों को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।